गाईज मान लो कि अगर किसी दिन डॉल्फिन और शार्क की बिढ़नत हो जाएं तो क्या होगा? तो हाँ आप लोग कहेंगे कि प्यारी सी दिखने वाली डॉल्फिन इस खतरनाक शार्क का क्या बिगाड लेगी? तो आप गलत हैं एक्चली डॉल्फिन शार्क से जादा फूर्तीली होती है और उसके पास एक होरिजॉन्टल पूछ होती है जो कि उसे उपर से नीचे और नीचे से उपर तेजी से जाने में मदद करती है और इसी वज़े से डॉल्फिन अपने मजबूत मूँ से नीचे से उपर जाते हुए शार्क के नाजुक पेट पे हमला कर देती है और यही वज़ा है जिसकी वज़ा से शार्क डॉल्फिन से डरती है गाईज जो दिखता है वो होता नहीं है क्या आपको इसके पहले तक इफेक्ट पता था और अगर नहीं पता था तो चैट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा पूरी दुनिया में एक ऐसा समंदर है जहां पर अगर आपको तैरना ना भी आता हो तो भी आप कभी डूबोगे नहीं ये समंदर इस्राइल में है जिसका नाम है डेड सी यानि की मृत सागर अब आप कहेंगे कि इसको मृत सागर क्यों कहा जाता है क्योंकि नॉर्मल समंदर के पानी की तुलना में इसमें आठ गुना जादा नमक की मात्रा पाई जाती है जिसकी वज़े से कोई भी समुद्री, जीव जन्तु या फिर वनस्पती इसमें पनपी नहीं सकती इसमें मिनरल्स और सॉल्ट इतने जादा है कि इसकी वज़े से इसकी डेंसिटी बहुत जादा है और उसी वज़े से आप इसके उपर फ्लोट करते हैं और कभी डूपते ही नहीं है क्या आपको इसके पहले तक ये फेक्ट पता था और अगर नहीं पता था तो चैट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा और ऐसे मेजिंग वीडियो के लिए शेर सब्सक्राइब और लाइक मिलता अगले वीडियो में